श्रावण मास 2023 का समाप्त होने को है, उसकी अंतिम रात्रि जो कि 30 अगस्त को रहेगी। 31 अगस्त को उदय तिथि के अनुसार पूर्णिमा मनाई जाएगी, लेकिन रात्रि जो है वो 30 अगस्त को रहने वाली है। 30 अगस्त की रात पूर्णिमा का चांद अपनी पूर्ण कलाओं के साथ विराजमान रहेगा, इसलिए उस दिन आप जो भी चंद्रमा के उपाय करते हैं तो आपके जीवन में जितनी भी ग्रह दशाएं खराब चल रही होती हैं वो सारी सही हो जाती हैं। उस दिन अगर आप चंद्रदेव का पूजन करते हैं, विष्णु भगवान का पूजन करते हैं, पीपल देव का पूजन करते हैं, शंकर भगवान का पूजन करते हैं, आप बुधवार होने के कारण गणपति भगवान का पूजन करते हैं, आपको हर तरह के शुभ फलों की प्राप्ति होती है। तो 30 अगस्त का दिन आप गंवाएं नहीं। इस साल का श्रावण मास का आखिरी दिन होगा, आखिरी रात्रि होगी, तो आप ज़रूर कुछ ना कुछ अपने घर की समस्याओं को समाधान करने के लिए उपाय करें। विशेष तौर से जिन बच्चों के विवाह में देरी हो रही है, जिन बच्चों का विवाह योग नहीं बन रहा है, या फिर आपके घर में मांगलिक कार्य रुके हुए हैं। आपको कई बार इस बात का पता नहीं चलता है कि बच्चों के विवाह योग तो चल रहे होते हैं, विवाह योग बने हुए होते हैं, लेकिन हमारी और बहुत सारी दशाएं ऐसी चल रही होती हैं, घर की, घर के बाहर की, हमारे क्रियाकलाप घर में कुछ इस प्रकार से चल रहे होते हैं जिनके कारण बच्चों के मांगलिक कार्य घर में रुक जाते हैं, होते नहीं हैं। बच्चों का जो समय आता है, विवाह का योग बनता है जिस समय में, वो भी निकल जाता है। बच्चों के मांगलिक कार्य नहीं होते घर में, घर में ही दिक्कतें कहीं ना कहीं शुरू हो जाती हैं। हमारा व्यवहार भी कई बार ऐसा घर में चालू हो जाता है, घर के किसी भी सदस्य का कुछ भी, जिसके कारण घर के मंगल कार्य रुक जाते हैं। उस दिन रक्षाबंधन भी है, आप रक्षाबंधन भी बहुत हंसी खुशी मनाएं। सभी भाई बहनों को रक्षाबंधन की बहुत बहुत शुभकामनाएं। तो हम अपने विषय पर आते हैं कि बच्चों के विवाह के लिए आप उस दिन क्या उपाय कर सकते हैं। उपाय आपको बहुत छोटा सा और आसान सा घर में ही करने वाला बताऊंगी, लेकिन उससे पहले नमस्कार, आप सबका मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है और मैं हूं आपके साथ वीना शर्मा। आपको श्रावण मास की जो आखिरी रात्रि है यानी कि 30 अगस्त को एक छोटा सा उपाय करना होगा घर में ही। बच्चे करना चाहें तो कर लें, लेकिन मैं कहूँगी माँ को ये उपाय ज़रूर कर लेना चाहिए, क्योंकि बच्चे कई बार ऐसे काम नहीं करते हैं, माँ ज़रूर कर लेती है बच्चों के शुभ कार्यों के लिए। तो माँ क्या करे, आपके पास दिन में आप मंगवा लीजिएगा, 1.25 किलो जौ मंगवा लीजिएगा या 1.25 किलो गेहूं मंगवा लीजिएगा, या आपके घर में हो तो भी आप नाप से तोल के थोड़ा सा किसी बर्तन से नाप के निकाल लीजिएगा 1.25 किलो गेहूं। जो तो हमारे घरों में नहीं होता है, लेकिन आटा पिसवाते हैं तो गेहूं तो अक्सर हमारे घरों में सबके होता है। और अगर जो लोग पिसा पिसाया आटा लेके आते हैं बाहर से तो वो मंगवा लें फिर।
उस माँ को मंगवा लेना चाहिए गेहूँ सवा किलो बाज़ार से, या जो मंगवा लेना चाहिए मंगवा कर आपको दिन में रख लेना है। इसे दिन में रख के शाम का समय जैसे ही रात्रि का हो, आप दिन भर में भगवान की कैसी पूजा करें, विष्णु भगवान की विशेष तौर से मैं कहूँगी जिन बच्चों के विवाह में देरी हो रही है उनके घर में विष्णु भगवान की पूजा ज़रूर होनी चाहिए। शाम के समय आप जैसे सूर्यास्त हो, पीपल के नीचे एक दीपक जरूर प्रज्वलित करके आएँ और विष्णु भगवान को वहाँ पर माँ लक्ष्मी विराजमान होती है। कहते हैं आगे पीछे उसमें विष्णु भगवान माँ लक्ष्मी जब जब भी गुरुवार का दिन या शनिवार का दिन होता है तो माँ लक्ष्मी का वास होता है, विष्णु भगवान का वास होता है। लेकिन पूर्णिमा के दिन विष्णु भगवान माँ लक्ष्मी दोनों का ही वास रहता है उसमें। तो विष्णु भगवान को निमंत्रण दे के आएँ उस दिन, उनको आमंत्रण करें कि आपके घर में आएँ और बच्चों के विवाह कार्य करें। ये संध्या के समय आप एक दीपक जलाकर विनती प्रार्थना करके आ सकते हैं, उनको निमंत्रण देके आ सकते हैं कि वो आपके घर में आके सभी मांगलिक कार्यों की शुरुआत करें। बहुत ही अचूक है ये छोटी सी बात कहना कि किसी को निमंत्रण देना। अब बात करते हैं कि जो आपने जौ और लिए हैं या गेहूं लिया है, उसको आप किसी कपड़े में बांध लीजिए। कपड़ा कोई भी कलर का हो सकता है, सफ़ेद कपड़ा ले लीजिए, सबसे अच्छी बात है। सफ़ेद कपड़े में उसको बांध लीजिए, एक पोटली बना लीजिए पूरी। पोटली बनाने के बाद अब आपको अपने घर में रात्रि के समय सोते वक्त, देखिए आप सब लोग घर में चल फिर रहे हो, खाना वाना खा रहे हो, उस समय में इस काम को मत करिएगा। सभी लोग खा पी के अपने अपने कमरों में सेट हो जाएं। उसके बाद से जब आप खुद सोने जा रहे हो, यानी कि मदर जब खुद सोने जा रही हो, तो उस वक्त इस काम को कर ले। और ज़रूरी नहीं कि हर किसी को बताना, क्योंकि इससे होगा क्या कि घर में जो मंगल कार्यों की रुकावट बनी हुई है उसकी शुरुआत हो जाएगी। आपको पोटली जो है उसको आपके घर में आप देख लीजिएगा कि दक्षिण दिशा का कोना कौन से है या पश्चिम दिशा का कोना कौन सा है। आप सूर्य की तरफ मुंह करके खड़े होते हैं तो आपके पीठ पीछे पश्चिम होता है और आपके दाएं हाथ को दक्षिण होता है और बाएं हाथ को उत्तर होता है। तो आपके घर में आप खड़े होकर देख लीजिए सूर्य किस तरफ से निकलता हुआ दिखता है, तो उसी तरफ मुँह करके खड़े होंगे तो आपको पीठ पीछे पश्चिम और साइड में दक्षिण मिल जाएगा। कोशिश करें दक्षिण दिशा में कोई साइड ऐसा हो, कोना ऐसा हो, कोई सामान रखा हो, कुछ भी रखा हो, उसके साइड में छुपा के इसको देखिए, किसी को दिखना नहीं चाहिए। घर में लोग आते जाते रहें और लोगों को सबको दिखता रहे, ये ये दिखनी नहीं चाहिए पोटली।
आप इसको ऊपर कोई वज़न दे के, कोई भार या बोझ देकर, जैसे ईंटें रख सकते हैं या कोई पत्थर हो थोड़ा सा बड़ा उसको रख सकते हैं। दक्षिण दिशा में या पश्चिम दिशा में इसे रख के पोटली को थोड़ा छुपाते हुए इसके ऊपर वज़न रख दीजिए, भार रख दीजिए, दो ईंटें रख दें, चाहे एक पत्थर छोटा सा रख दें इसके ऊपर। अब इसको आपके रात को रखा हुआ इसको पड़ा रहने दीजिएगा। आगे 27 सितंबर, आप तारीख सुन लीजिए मुझसे, 27 सितंबर को शतभिषा नक्षत्र है, उस नक्षत्र में इसको निकालना है वापस बाहर। उससे पहले पहले घर में मांगलिक कार्य शुरू हो जाएंगे। शतभिषा नक्षत्र में इसको निकाल कर आप या तो किसी देवस्थान में दे दें, धर्मस्थान में दे दें, या फिर इसको दान भी कर सकते हैं। मुझे लगता है शायद कोई दान ले ना ले, लेकिन किसी धर्मस्थान पर, देवस्थान पर आप इसको दे सकते हैं। आप 27 सितंबर को जैसे इसको देंगे, घर में मंगल कार्यों की शुरुआत हो जाएगी, यानी कि पॉजिटिवनेस तो उससे पहले आ जाएगी। जब आप इस पोटली को रखेंगे तब उस वक्त बच्चों की विवाह सगाई की बात चलना, उनकी बात तय होना, शगुन वगैरह होना, वो सारी चीज़ें तो पहले शुरू हो जाएंगी। लेकिन इस पोटली को दान करते ही घर में विवाह रखा जाएगा, सगाई हो जाएगी, सब काम हो जाएंगे। बच्चों के जितने भी रुके हुए हैं सब काम होना शुरू हो जाएंगे। घर की दिशाएं ही बदल जाएंगी, दशाएं बदल जाएंगी, यानी कि दिशा और दशा दोनों बदलते ही बच्चों के विवाह कार्य तुरंत संपन्न होंगे। इसको करके देखें, माँ करे ज़रूर। इस सावन की पूर्णिमा इसको ना जा, जाने दें, इस काम को ज़रूर करें, आपको तुरंत लाभ होगा। कामना करती हूँ श्रावण पूर्णिमा में विष्णु भगवान बच्चों के आपके तुरंत विवाह योग बनाएं और विवाह शादियाँ हो जाएं। वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर पहली बार आएँ तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। कमेंट बॉक्स में जय विष्णुदेव ज़रूर लिखें। Thanks for watching.